कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता? एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। सभी को नमस्कार, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा सात की हिंदी पाठ्य पुस्तक ज्ञान सागर का चौदहवां पाठ एस रामानुजन पढ़ेंगे, जो दलीप मधुकर सालवी जी द्वारा रचित है। दुनिया में कभी-कभी ऐसी विलक्षण प्रतिभाएं जन्म लेती है जिनके बारे में जानकर सभी आश्चर्यचकित रह जाते हैं। आज मैं बात करने जा रही हूँ भारत के महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की, जिन्होंने 33 वर्ष की छोटी आयु में गणित के क्षेत्र में अद्भुत खोज की है। और आपको यह जानकर हैरानी होगी कि आधुनिक युग के इतने महान गणितज्ञ ने कोई विशेष पढ़ाई नहीं की थी। उन्होंने खुद की मेहनत और लगन से यह मुकाम हासिल किया। बेहद साधारण परिवार में जन्म लेने वाले रामानुजन ने वो कर दिखलाया जो शायद ही कोई कर पाए। गणित के पेपर को तीन घंटे की जगह सिर्फ तीस मिनट में करने वाले रामानुजन से गणित भी घबराता था। छोटी सी उम्र में मैथ के थ्योरम लिखने वाले रामानुजन सिर्फ भारत के लिए ही नहीं अपितु पूरी दुनिया के लिए मिसाल है। उन्होंने गणित में ऐसे ऐसे सिद्धांत दिए जिन्हें आज तक सुलझाया नहीं जा सका है। उनके फॉर्मूले कई वैज्ञानिक खोजों में मददगार साबित हुए हैं। विदेशी गणितज्ञ भी रामानुजन को अपना प्रेरणा स्रोत मानते हैं। इंग्लैंड की रॉयल सोसाइटी ने 1918 में इन्हें अपनी फेलो में सदस्य बनाकर सम्मानित किया था। संपूर्ण एशिया में यह सम्मान पाने वाले रामानुजन पहले भारतीय थे। रामानुजन एक ऐसी ही भारतीय प्रतिभा का नाम है जिन पर न केवल भारत को अपितु पूरे विश्व को गर्व है। रामानुजन के जन्मदिन को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है। इनके जीवन पर आधारित एक फिल्म भी बनी है जो the man who knew infinity के नाम से है, जिसमें रामानुजन के जीवन के अनकहे व अनसुने तथ्यों के बारे में पता चलता है। तो आइए और ज़्यादा समझने के लिए अब हम पाठ को पढ़ते हैं। तो देखिए, गणित की कक्षा चल रही थी। अध्यापक भाग करना सिखा रहे थे। शाम पट पर तीन केले बने हुए थे। हमारे पास तीन केले हैं, अध्यापक ने कहा, और तीन ही लड़के हैं। क्या तुम बता सकते हो कि प्रत्येक लड़के को कितने केले मिलेंगे? अगली पंक्ति में बैठे एक होशियार लड़के ने उत्तर दिया, प्रत्येक लड़के को एक केला मिलेगा। अध्यापक ने कहा, तुमने ठीक कहा। इसी तरह यदि हजार केले हो और एक हजार लड़कों में बांटे जाए तो भी प्रत्येक लड़के को एक ही केला मिलेगा। क्यों, ठीक है ना? जब अध्यापक समझा रहे थे तो कोने में बैठे एक लड़के ने हाथ ऊपर उठाया और खड़ा हो गया। अध्यापक रुक गए और लड़के के बोलने की प्रतीक्षा करने लगे। लड़का बोला, जनाब, यदि कोई केला किसी में न बांटा जाए तो क्या तब भी प्रत्येक को एक केला मिलेगा? कक्षा में सब हंस पड़े। क्या मूर्खता का प्रश्न है। अध्यापक ने जोर से मेज पर हाथ मारा और कहा, चुप हो जाओ, इसमें हंसने की कोई बात नहीं है। मैं समझता हूँ वह क्या कहना चाहता है। हमने केलों के बंटवारे में तीन को तीन से भाग किया, फिर कहा कि प्रत्येक को एक केला मिलेगा। फिर हमने हजार को हजार से भाग दिया, तब भी सबको एक केला मिला। वह पूछना चाहता है, यदि शून्य केले को शून्य में बांटा जाए तो क्या तब भी प्रत्येक लड़के को एक केला मिलेगा? इसका उत्तर है नहीं। गणित के अनुसार प्रत्येक को असंख्य केले मिलेंगे। लड़के फिर हंस पड़े। वे गणित के करतब को समझकर हंसे थे, लेकिन उन्हें यह समझ नहीं आया कि बाद में अध्यापक ने उस लड़के की, जिसने एक बेकार सा प्रश्न पूछा था, प्रशंसा क्यों की। लड़के ने ऐसा प्रश्न पूछा था जिसका उत्तर देने में गणितज्ञों को कई साल लग गए। कुछ गणितज्ञों का कहना था कि शून्य को शून्य से भाग देने पर शून्य आता है, लेकिन अन्य कहते थे कि यह एक होता है। जिस लड़के ने यह उलझन भरा प्रश्न पूछा था उसका नाम था श्रीनिवास रामानुजन। अपने पूरे जीवन में, चाहे अपने जन्म स्थान में रहे या विदेश में, वे सदा अपने गणित के अध्यापकों से आगे रहते। अब तक आपने पढ़ा कि रामानुजन के स्कूल में एक दिन गणित के अध्यापक ने पढ़ाते हुए कहा, यदि तीन केले तीन व्यक्तियों में बांटे जाए तो प्रत्येक को एक केला मिलेगा। यदि हजार केले हजार व्यक्तियों में बांटे जाए तो भी प्रत्येक को एक ही केला मिलेगा।
इस तरह सिद्ध होता है कि किसी भी संख्या को उसी संख्या से भाग दिया जाए तो परिणाम एक मिलेगा। रामानुजन ने खड़े होकर पूछा कि शून्य को शून्य से भाग दिया जाए तो भी क्या परिणाम एक ही मिलेगा? रामानुजन के सहपाठी तो इस अटपटे प्रश्न पर हंस पड़े, पर अध्यापक समझ चुके थे कि रामानुजन क्या पूछना चाह रहे हैं और अध्यापक ने रामानुजन की विलक्षण प्रतिभा को जान लिया कि ये कोई साधारण बालक नहीं है। रामानुजन का जन्म तमिलनाडु के ईरोड नामक स्थान पर 22 दिसंबर अठारह को हुआ। उनके पिता कपड़े की एक दुकान में मुनीम थे। बचपन से ही यह स्पष्ट था कि रामानुजन एक विलक्षण प्रतिभा के धनी हैं। वरिष्ठ छात्र उनसे गणित के प्रश्न हल करवाने उनके छोटे से मकान में आते। तेरह वर्ष की आयु में रामानुजन एक कॉलेज लाइब्रेरी से लोनी की ट्रिग्नोमेट्री की पुस्तक ले आए। उन्होंने न सिर्फ इस कठिन पुस्तक को पढ़ा और समझा, बल्कि अपना शोध कार्य भी आरंभ कर दिया। उन्होंने कई थ्योरम और फॉर्मूलों का पता लगाया जो पुस्तक में दिए नहीं गए थे, यद्यपि उनकी खोज पहले के प्रसिद्ध गणितज्ञों ने की थी। एक सबसे महत्वपूर्ण बात दो वर्ष बाद हुई, जब उनके एक वरिष्ठ मित्र ने उन्हें जॉर्ज सुब्रिज कार की synopsis of elementary result in pure and applied mathematics दिखाई। पंद्रह वर्ष के लड़के के लिए यह शीर्षक ही डरा देने वाला होना चाहिए था, मगर रामानुजन इसे पाकर बहुत प्रसन्न हुए। वे पुस्तक को घर ले गए और उसमें दिए प्रश्नों को सुलझाने में लग गए। इस पुस्तक ने उनकी गणित की प्रतिभा को प्रेरित किया। गणित के बारे में उनके मस्तिष्क में इस तेजी से विचार आने लगे कि उन सबको लिखना भी कठिन हो गया। वे प्रश्नों को खुले पन्नों में या स्लेट पर करते और परिणाम नोटबुक में लिखते। विदेश जाने से पहले उन्होंने तीन नोटबुक्स भर डाली थी, जो बाद में रामानुजन की फ्रेड नोटबुक्स के नाम से प्रसिद्ध हुई। आजकल भी गणितज्ञ उनका अध्ययन कर रहे हैं, जिससे उनमें दिए परिणामों को प्रमाणित या उनका खंडन कर सके। यद्यपि दसवीं की परीक्षा में रामानुजन गणित में प्रथम श्रेणी से पास हुए और उन्हें सुब्रमण्य छात्रवृत्ति भी मिली, लेकिन कॉलेज में आर्ट्स प्रथम वर्ष में ही दो बार असफल हुए, क्योंकि उन्होंने इतिहास, अंग्रेजी और शरीर विज्ञान पर ध्यान नहीं दिया था। उनके पिता को बड़ी निराशा हुई जब उन्होंने देखा कि रामानुजन सारा समय संख्याएं लिखते रहते हैं और कुछ नहीं करते। उन्होंने सोचा कि रामानुजन पागल हो गया है।
उसका पागलपन हटाने के लिए उन्होंने जबरदस्ती बेटे का विवाह कर दिया। उनकी पत्नी के रूप में आठ वर्ष की बालिका जानकी को चुना। अब तक हमने जाना कि रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी को भारत के तमिलनाडु राज्य के इरोड नामक स्थान पर हुआ। इनके पिता कपड़ों की एक दुकान में काम करते थे। बचपन में इनका बौद्धिक विकास बहुत कम था। सामान्य तौर पर बच्चे एक या डेढ़ साल में बोलना शुरू कर देते हैं, पर रामानुजन ने तीन सालों तक कुछ नहीं बोला था। रामानुजन के दिमाग में हमेशा ही अटपटे प्रश्न आते रहते थे, जैसे संसार का पहला आदमी कौन था, पृथ्वी और बादल के बीच की दूरी कितनी है। रामानुजन को पढ़ना लिखना बहुत अच्छा लगता था, खासकर गणित। इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि 11 वर्ष की उम्र में वे कॉलेज लेवल का मैथ सोल्व कर देते थे। मैथ के प्रति उनका लगाव कुछ ज़्यादा ही था। हर समय संख्याएं लिखते रहते थे। मैथ को छोड़कर बाकी सब्जेक्ट में वे फेल हो गए थे, तो पिताजी ने उनका पागलपन हटाने के लिए उनका विवाह कर दिया। अब रामानुजन नौकरी की फिराक में रहने लगे। उन्हें केवल रोटी के लिए ही रुपया नहीं चाहिए था, गणित के प्रश्न हल करने के लिए कागजों के लिए भी पैसा चाहिए था। हर महीने उन्हें 2000 कागज चाहिए होते थे। रामानुजन सड़क पर पड़े कागज के टुकड़ों का भी प्रयोग करने लगे। कभी-कभी तो वे उसी कागज पर जिस पर पहले से लिखा होता लाल स्याही से लिखने लगते। मैले कुचेले और बिखरे बालों के साथ वे दफ्तरों में जाते और कहते कि उन्हें गणित आता है और वे क्लर्क का काम कर सकते हैं। वे अपनी फटी पुरानी कॉपियां दिखाते, लेकिन कोई भी कॉपियों में क्या लिखा है समझ नहीं पाता था और उनका प्रार्थना पत्र अस्वीकार कर देता था। सौभाग्य से उन्हें एक बार ऐसा व्यक्ति मिला जो उनकी नोटबुक से बड़ा प्रभावित हुआ। वह व्यक्ति मद्रास पोर्ट ट्रस्ट का निर्देशक फ्रांसिस स्प्रिंग था। उसने इन्हें लिपिक के पद पर 25 रुपए प्रति मास के वेतन पर रख लिया। इसके बाद कुछ अध्यापक और शिक्षा शास्त्री भी रामानुजन के काम में दिलचस्पी लेने लगे और उन्होंने इन्हें शोध शिक्षावृत्ति दिलाने का प्रयास किया। 1 मई 1913 को चेन्नई विश्वविद्यालय ने रामानुजन को 75 रुपए की शिक्षावृत्ति दे दी, यद्यपि उनके पास कोई डिग्री नहीं थी।
कुछ महीने पहले रामानुजन ने कैम्ब्रिज के प्रसिद्ध गणितज्ञ जी एच हार्डी को पत्र लिखा था, जिसमें उन्होंने 120 थ्योरम और फॉर्मूले भेजे थे। पत्र में उस किस्म के समीकरणों के बारे में रामानुजन के अनुभव भी थे, जिन्हें मॉड्यूलर कहते हैं। पी अरी डेलने ने हाल में ही उनके अनुमान को सही प्रमाणित कर दिया है। रामानुजन ने एक हाइपर जियोमेट्रिक श्रृंखला में एक फॉर्मूला भी दिया, जो बाद में उनके नाम से विख्यात हुआ। हार्डी और उनके साथी जे ई लिटिलवुड को यह जानने में ज़्यादा देर नहीं लगी कि रामानुजन गणित में दुर्लभ प्रतिभा संपन्न है। उन्होंने रामानुजन के कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय आने और ठहरने का प्रबंध कर दिया और वे 17 मई 1914 को पानी के जहाज द्वारा ब्रिटेन के लिए रवाना हुए। कैम्ब्रिज में रामानुजन ने अपने आप को अजनबी पाया। कड़ी सर्दी सहना कठिन था और वे ब्राह्मण और शाकाहारी होने के कारण अपना भोजन स्वयं पकाते थे। फिर भी दृढ़ निश्चय होकर वे गणित में अपना शोध कार्य करते रहे। हार्डी और लिटिलवुड की संगति में वे अपनी कठिनाइयों को भूल जाते थे। रामानुजन अंकों से ऐसे खेलते थे जैसे बच्चा अपने खिलौनों से खेलता है। यह उनकी शुद्ध प्रतिभा ही थी जो उन्हें गणित की सच्चाई पर पहुंचा देती थी। उन्हें प्रमाणित करना भी विज्ञान में जरूरी है और वह कार्य उन्होंने अपने से कम प्रतिभाशाली लोगों पर छोड़ दिया। जब रामानुजन अपना शोध कार्य कर रहे थे तपेदिक, तब इस बीमारी का इलाज नहीं था, उन्हें भीतर से खत्म कर रहा था। रामानुजन को वापस भारत, भारत भेज दिया गया। जब वे जहाज से उतरे तो उनके मित्रों ने उन्हें पीला, थका हुआ और कमजोर पाया। अपनी बीमारी के दर्द को भूलने के लिए वे मृत्यु निकट होने पर भी अंकों से खेल खेलते रहे। 26 अप्रैल 1920 को चेटपेट चेन्नई में उनकी मृत्यु हो गई। गणितज्ञ होने के साथ साथ रामानुजन प्रसिद्ध ज्योतिषी और अच्छे वक्ता भी थे। वह भगवान, शून्य, अनंत जैसे विषयों पर भाषण देते थे। तो घर की हालत और नौकरी की तलाश में रामानुजन पागल से हो गए थे। कोई भी उनकी प्रतिभा को समझ नहीं पा रहा था और फिर एक दिन उनकी मेहनत रंग लाई। कैम्ब्रिज के प्रसिद्ध गणितज्ञ जी एच हार्डी और उनके साथी लिटिलवुड ने इतने प्रतिभा संपन्न गणितज्ञ को पहचान लिया और उन्होंने तुरंत ही रामानुजन को विदेश बुलवा लिया।
विदेशी माहौल में भी रामानुजन ने दृढ़ निश्चय से अपने काम को जारी रखा। अंकों से खेलना रामानुजन का शौक था, पर धीरे धीरे उनका स्वास्थ्य गिरता जा रहा था। डॉक्टरों ने उन्हें वापस भारत लौटने की सलाह दी। भारत लौटने पर भी उनके स्वास्थ्य में कोई सुधार नहीं हुआ और आखिरकार अपना पूरा जीवन गणित को समर्पित करने के बाद 26 अप्रैल 1920 को रामानुजन ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। भारत के महान इंजीनियर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जी ने कहा है, जो सीख चुके हो उससे अधिक सीखने का प्रयास करो। तो आप भी एक बात जान लो कि जीवन छोटा हो या लंबा, अगर आपको अपने पर विश्वास है, अपने कार्यों पर लगन है और रामानुजन जैसी महान हस्ती आपकी आदर्श है, तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को कुछ भी नहीं मिलता जिंदगी में, डरने वालों को कुछ भी नहीं मिलता जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। तो आज के लिए इतना ही। अगले पाठ के साथ आपसे जल्द मिलते हैं। धन्यवाद।